बैसाब नवश्कार, राम राम, साचरीकाल, सारे भाईयों को मैं अपने कभूतर का शोग दिखा रहा हूँ आज मैं, अपर जो जन्वारी में जो इन कभूतर को दोड़ाऊंगा मैं, उसके फर आपको शोग दिखाऊंगा, मेरे उस्ताज हैं, गले सुस्ताज मेरे रहते हैं मेरे झाल सकतर मेरे रहते हैं, इन रहते हैं, पहते हैं थाल जन्रवेड 1.5 mm, पहते हैं, व्यूस्वा orthग ending कभूतर की खानिवा आपको दिखाब के उस्ताब के रहते हैं, बहते हैं, बहते हैं, उस्ताब झाल सकतर प्म अद्ध Marines जबल क्साइब लाग 9.3 झाल झाल हेलो वेल्कम बैक टु मैं यूट्यूब चैनल एक्सवाइटर बिर्ड्स में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसे कि आप सबको मालूम है कि आपके भाई के 110 के सब्सक्राइबर हो कहा है मतलब 10,000 सब्सक्राइबर कम्पलीट हो चुके हैं और वह भी एक साल से कम के समय में है अभी क्साल भी मुझे नहीं हुआ है नवंबर में मुझे एक साल होगा और तब तक आपने मेरे 10 के करवा दियें ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी मेरे लिए अचीफमेंट है दोस्तों कि इतनी जल्दी आपने मिले 10,000 करवा दी है और अपने भाई को एक लाग तक भी आप पहुचाएंगे मुझे उमीद है मुझे सच में उमीद है और भाई जैसे तोस्तों ठीक जाता रहे है और ये देखिए दोस्तों वाजी भाजी बढ़िया तो उसके लिए thank you so much दोस्तों love you all दोस्तों और दोस्तों राकेश भाई की मैं बीच-बीच में आपको बताता रहूंगा और राकेश भाई के कबूतर आई है जो की टेली में कबूतर बाजी करते हैं और ये देखिए दोस्तों वाजीवा बहुत ही बढ़िया देखनें दोस्तों दोस्तों ये टोटल जो कबूतर हैं वो 100 से 110 कबूतर हैं टोटल 110 ही हैं और ये देख सकते हैं और एक कबूतर भी इनोंने नहीं रोक रखा जाल में, जितने कबूतर हैं, वो सारे के सारे उड़ाते हैं और सारे के सारे बंद करते हैं, यह दिखिए कि बीछे मैं कर ढों प्रे कुछ किल्सो आदमी है है इनको मिलकर बैठ ढहता है वह वह समस्जथय को बात नीए देखी जाए कि जोड़ाएं सच भोलना है उस्च भोलना पर नहीं से चहतेए आप कि आप तो जैसे कि दोस्तों आपने देखा यह सेंदा कभूतर मतलब जंगला कभूतर जो भी इसको बोलते हैं और यह देखिए दोस्तों और अभी उपर बैठ गया है तो यहां पर देखिए दोस्तों दोस्तों यह तो शुरुवात है अभी तो मैंने आपको बीच बीच में आपको वार जीवाद थीज़े चिट्टी परोसे कहीं भशा सिस्क्रीब के देखें तो भी सिर्टी, पड़ाले करें पन्जाब के जो ऑफा सिवत्त्री से अधिर्फ दोस्तों कवूतर तो राकेश भाई नयुक्त बहूत अच्छे है तो अभी मैंने आपको दो दिखाएं, अभी और भी दिखाऊंगा मगर पहले आप थोड़ा सा ओवर्वीव भी मार लीजिए, ये देखिए वाजी वाब, दोस्तों कबूतर तो बहुत अच्छे हैं, सच बता रहा हूँ मैं मुझे तो बहुत पसंद आए, और उड़ते भी बहुत अच्छे हैं दोस्तों, इस सीजन में सही उड़ रहे हैं कबूतर और ये देखिए दोस्तों, देख रहे हैं, हाथ में पगड़के और भी दिखाऊंगा कबूतर वह मैंने बीच-बीच में से दिखा रहा हूँ, जिससे आप वीडियो स्किप ना करें, तो कि आप वीडियो स्किप करेंगे, तो आप कोई ना कबूतर छोड़ देंगे, इसलिए आप पूरी वीडियो देखिए, शुरू से लेके एंड तक, 10-11 मिनिट की वीडियो कोई ज आपके साथ कितने टाइम से हैं? इनके पास आपके पास कबूतर हैं, जरू है, तो चलिए दोस्तों कि हम इनके आप भी वीडियो बनाएंगे, तो आपको दिखाएंगे ज़रूर, यह तीसरा मैक पाई है, तीनों भाई जो है यह शेम है, देखिए दर से बीजिए, दो भा दो भैने, एक भाई है, यह पंजाब की है, दोस्तों, जैसे कि आपने एक मैक पाई कबूतर देखा, काला, इस कबूतर को देखके, जो जो मेरे पुराने वीवर्स हैं, वो जान गयोंगे कि मेरे पास भी एक काला कबूतर था, इतना अच्छा तो नहीं था, यह तो काफी अच्छा कबूतर है, मगर वो भी मेरी जान थी, उसकी फोटो आपको सामने दिख गई होगी, ठीक है न दोस्तों, यह कबूतर मेरी जान थी, और यह तो अभी मेरे पास नहीं है, मैंने बेच दिया था, तो बस इसको देखके मुझे उसक्याद आगई, और राकेज भाई क कबूतरों का तो जवाब ही नहीं है दोस्तों, बहुत बढ़िया दोस्तों, मतलब परकेजी देखेए, बहुत अच्छी है, और सौ कबूतर एक जुट बनके उडरे है, यह भी बहुत अच्छी बात है, बहुत से लोग दिखाते हैं, मगर उनकी कबूतर एक जुट होके अ प्रश्ग करीच-पठा में आपको कभूतर बाज कभूतर बाजी में लोग दूसरे के निखने हैं इसके आप भूम भी देख लेजिए अलागा जबागा सामने से लिखाएंगे हाँ देखिए देखिए हाथ में लेके कितना बुरा मान राष्टा में यह है और दोस्तों आप देख सकते हैं हाथ में इसने इतनी ज्यादा वैक्स छोड़ दी थी मतलब कि वाइट वाइट जो क कबूतरों में से निकलता है और यह देखिए राकेश भाई इन कबूतर को हाथ में जादा नहीं लेते हैं और यह देखिए दोस्तों है ना कुछ चीज दिखा रहा हूं ना आज आपको यह देखिए दो पूरी वीडियो मैंने एक डब बिल्कुल एक कबूतर को दिखाया दोस्तों इसके अंदर और आप देखिए और अगर राकेश भाई के कबूतर अगले इस साल उड़ते हैं जनवरी में अगले साल जो जनवरी आएगा मतलब उसमें उड़ते हैं तो उसकी वीडियो भी हम आपको ज़रूर दिखाएंगे यह देखिए यह देखिए दोस्तों बहुत ही बड़िया मज़ा आगया दोस्तों मेरे तो रूख भूश हो गई थी इन कबूतरों को देखके आप ज़रूर बताएगे का कॉमेंट में कि आपको कैसे लगे हैं और भाई के चनल को सब्सक्राइब कर दो और जिसके पास भाई एक बात बता दो नौटिफिकेशन नहीं पहुंच रही है अनसब्सक्राइब करके सब्सक्राइब कर दो वापस से वो जो लाल कपर कलर का बटन है वो फीका हो जाना चीए तो समझने सब्सक्राइब है अपने कुछ भाई हैं जो सब्सक्राइब करके नहीं बैठे हुए तो इसलिए बाई सब्सक्राइब कर जिससे की motivation भी मिले और अपना भाई आपको notification भी पहुचा है ना बाई यह तो यह मजई आता है पर्देसी कभूथर के अंदर ओना जीव परदेशी कभूथर के अनदर शोक और पंजाब करों आज कल देशी कभूथर गीदिन आख़ जे गीजिए दोस्तों बात बात ही नहीं है मतला बहुत भड़ी आक दम जिये देखिए कि देखिए पन्जाब से दोब सोधोर नलाको आप खोदी लेकर आते हैं मेरे फ़ए मेरे आच्छाड वो नपारी मिरसाद पंजाब १ луч इसले दोफंग यह बहुत बढ़ी है अब इसाड़ से दिख लिए आप देख लिए आपके लाजब कभूतर है और उड़ते भी अच्छे है हम चाहेंगे कि जरूर आपकी मतलब सीजन में हम आपके द्रोड के शौक देखेंगे जरूर देखेंगे अब बहुत कव्याजब काम करता है का तक झाता है गोटाई ने तक गिलाए तक देखाइंगे जो एब अब आपके जो ऑन्हें आपके किला धोड़ाना का गोटना का ज़ु जो है आपके लेंगे तक दा इस दक धिर पंजाब की कड़ाना टीतरी है चड़धार के बुट्री ह तो दोस्तों जैसे कि आपने वीडियो देखी अभी राकेश भाई से भी आप हम द्वारा एक बार बात करेंगे और दोस्तों यह कबूतर जो है यह सारे आप जो देख रहे हैं इन में से कुछ कबूतर जो राकेश भाई हैं कुछ टाइम बाद हटाएंगे तो इसलिए मैं आपको कहता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब रखिए क्योंकि कुछ आप जैसे देखी रहे हैं कि कबूतर कितने अच्छे हैं तो आप ऐसा मौका न लेकर आएं तो वह वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी एक आथ दो दिन में वह वीडियो भी आ जाएगी तो इन में से फिर कुछ कबूतर हटाएंगे फिर वह कबूतर मिलाएंगे तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब रखा करिए जिससे आप कोई भी वीड सब्सक्राइब नाम से चैनल है इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर जरूर करें धन्यवाद मिलते हैं आपसे आगे अगली वीडियो में जो है